हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। मैं शिवम कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanXp में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम फिर से जो है रसायन विज्ञान का पार्ट टू डिस्कस करेंगे और इसमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस हुए हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही डिस्कस होंगे, ठीक है, केमिस्ट्री। और इससे जो है इसका हम एक पार्ट अभी और लेके आएंगे और सारी केमिस्ट्री आपकी इसी टॉपिक में कंप्लीट हो जाएगी नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप लोग वीडियो को सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए और जो है नए फ्रेंड्स जो है उनको बता दें कि इसका जो पार्ट फर्स्ट है वो भी अपलोड हो चुका है और SSC क्लासेस टॉपिक वाइज चल रही हैं, तो उनको भी आप ज़रूर ज्वाइन कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। PDF के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है टेलीग्राम ऐप की, या सीधे आप जॉब एक्सपी सर्च करके हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो बस लाइक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स आपका पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस धातु का गलनांक सबसे कम है। तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि सबसे कम गलनांक जो है किस धातु का है। तो आपके ऑप्शंस हैं स्वर्ण यानी कि सोना, चांदी, पारद यानी कि मरकरी या तांबा। तो बताइए फ्रेंड्स कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि सबसे कम गलनांक किस धातु का है। तो साथियों, अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि पारद, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। जो पारद यानी कि मरकरी है इसका गलनांक सबसे कम होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन भी मरकरी से है और प्रश्न है कि एक पारद मिश्रण का अनिवार्य घटक है। तो फ्रेंड्स एक जो है मरकरी मिश्रण का अनिवार्य घटक कौन सा है? ऑप्शन है आपके एक अम्ल, पारा, एक क्षारक या एक अधातु। तो फ्रेंड्स बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि पारद मिश्रण का यानी कि जो है अमैलगम का जो है कौन सा एक मतलब कि मिश्रण का कौन सा एक अनिवार्य घटक है। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी यानी कि पारा, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। पारा जो है एक पारद मिश्रण का अनिवार्य घटक है, ठीक है, मरकरी। ऑप्शन नंबर बी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है दोस्तों। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले वीडियो की तरफ, माफ़ कीजिए अगले क्वेश्चन की तरफ। तो फ्रेंड्स ये भी अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है कि SSC के एग्जाम में NTPC के। तो दोस्तों सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बस प्लीज़ आप लोग अपना सपोर्ट दिखाइए और वीडियो को शेयर कीजिए ताकि इसमें और लोग जुड़ें तो हमें भी मोटिवेशन मिलता है, ठीक है, आप लोगों की संख्या देखकर, ठीक है फ्रेंड्स। एक यूट्यूबर बस आप लोगों से यही चाहेगा कि आप लोग उसकी वीडियो को लाइक और शेयर करें और ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। चलिए दोस्तों आप बताइए कि इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा कि कौन सा धातु हथेली में पिघल जाता है। तो ऐसी कौन सी धातु है जो कि हथेली में ही मेल्ट हो जाती है? आपके ऑप्शंस हैं पोटेशियम, सोडियम, मैग्नीशियम या एल्युमिनियम।
तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने पिछले वीडियोस भी आपसे बताया कि इस चैनल से आपको कोई गलत इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी, तो आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर बता दें कि इन जो ऑप्शंस दिख रहे हैं आपके, ठीक है, ये आपके कोई भी इसमें सही नहीं होगा। ठीक है फ्रेंड्स, जो गैलियम होता है, ठीक है, यानी कि जी ए जिसको, जिसे जी ए को जिससे करते हैं, यानी कि गैलियम, ठीक है, गैलियम जो धातु होती है वो पिघल जाती है, क्योंकि इसका जो गलनांक होता है, जो इसका मेल्टिंग पॉइंट होता है वो होता है थर्टी डिग्री सेल्सियस इसका गैलियम का, ठीक है, जी ए, ठीक है। तो इसमें से आपका कोई भी सही नहीं होगा। तो आप ये याद रखिए कि गैलियम धातु जो होती है वो हाथ में पिघल जाती है। मैं इसको यहाँ पे लिखे देता हूँ, आपको ये PDF में मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये जो मैं लिख रहा हूँ रेड कलर से हाईलाइट जो गैलियम लिख रहा हूँ, ये आपको PDF में मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये इसका राइट आंसर होगा, बाकी ये बिल्कुल गलत हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि अमलगम मिश्र धातु है। तो फ्रेंड्स जो अमलगम है ये किसकी, सॉरी अमलगम मिश्र धातु है जिसमें आधार धातु है। तो फ्रेंड्स अमलगम किसकी मिश्र धातु है जिसमें कि आधार जो है वो धातु है। आपके ऑप्शंस हैं एल्युमिनियम, पारा, तांबा या जिंक। तो बताइए फ्रेंड्स कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आपको सिंपल सा है कि अमलगम की जो है जो है वो आधार धातु बताना है कि अमलगम की आधार धातु कौन सी है। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी यानी कि मरकरी यानी कि पारा, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका, ये इसकी आधार धातु, ठीक है, अमलगम की। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आपका देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से सबसे कम गलनांक किसका है। तो साथियों अब बताना है आपको कि सबसे कम गलनांक किसका है। तो आपके ऑप्शन हैं कार्बन, चांदी, पारा या सोना। तो बताइए फ्रेंड्स कि आपके क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का राइट आंसर क्या होगा कि सबसे कम गलनांक किसका है। ठीक क्वेश्चन मैंने अभी डिस्कस किया था, ठीक है, और इन सब में से भी आपका जो पारा है मरकरी, ठीक है, इसका गलनांक सबसे कम है, क्योंकि इसका गलनांक पता है कितना होता है, minus thirty eight point eight three degree Celsius, ठीक है, माइनस की बात हुई, ठीक है, ये इसका जो है मेल्टिंग पॉइंट होता है, ठीक है। और फिर जो है सबसे ज़्यादा इनमें से है कार्बन का, ठीक है, सबसे ज़्यादा इनमें से है कार्बन का, फिर इसके बाद है चांदी का, ठीक है, फिर है सोना का और तब है पारा का, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स ये आपको, ये भी आपको PDF में मिलेगा जो इसका मेल्टिंग पॉइंट लिखा हुआ है, तो प्लीज़ आप लोग PDF भी ज्वाइन कीजिए। तो फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है कि कॉपर सल्फेट की लोहे के साथ अभिक्रिया से आयरन सल्फेट और डैश बनता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों कॉपर, कॉपर सल्फेट और लोहे की जो अभिक्रिया होती है, ठीक है, तो आयरन सल्फेट के साथ और क्या बनता है। तो आपके ऑप्शंस हैं सिरका, भस्म, बेकिंग सोडा या कॉपर। तो अच्छा क्वेश्चन है और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
तो फ्रेंड जब कॉपर सल्फेट की जो है लोहे के साथ अभिक्रिया होती है तो आयरन सल्फेट और कॉपर बनता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही हो जाएगा, copper. Clear friends, option number D is the right answer. ठीक है दोस्तों, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो दोस्तों आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक लोहे का अयस्क है? तो फ्रेंड्स डोलोमाइट, सेंधा नमक, लोहा उल्का, गलेना या साधारण कच्चा सीसा। तो इनमें से बताइए कि कौन सा जो है लोहे का अयस्क है। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि लोहा उल्का, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। इसमें आपका option number C right answer हो जाएगा। ये जो है लोहे का अयस्क है, कौन? लोह उल्का, ठीक है, लोहा पढ़ रहा था, लोह उल्का, ये जो है लोहे का अयस्क है। ऑप्शन नंबर सी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि जंग लगना डैश है। तो फ्रेंड्स जंग लगना क्या है, ये टॉपिक से क्वेश्चन बहुत आते हैं कि जंग लगने की प्रक्रिया को कहते हैं, किसकी अभिक्रिया को कहते हैं, ऐसे क्वेश्चन बहुत इससे पूछे जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और ये सारे क्वेश्चन हम अभी डिस्कस करेंगे, बस आप लोग वीडियो के में बने रहिएगा। जितने भी क्वेश्चंस होते हैं कि जो है ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं कि उसके लोहे में जंग लगने पर उसका भार में क्या परिवर्तन होता है या जंग में लगने में क्या परिवर्तन होता है, ऐसे क्वेश्चन बहुत हैं। ठीक है, आप खुद देखिए, भी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे, बस आप लोग सपोर्ट कीजिए। ठीक है, तो बताइए फ्रेंड्स कि जंग लगना है तो आपके ऑप्शन हैं विद्युत अपघटन, ऑक्सीकरण, रेडॉक्स अपक्रिया या अपचयन। तो बताइए फ्रेंड्स कि जंग लगना क्या है, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, और बताइए कि आपके क्वेश्चन नंबर फोर्टी का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स देखिए ये जो जंग लगना है ये है ऑक्सीकरण और अपचयन यानी कि रेडॉक्स प्रक्रिया इसको बोलते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, याद रखिएगा। ठीक है, और इससे संबंधित जितने भी तीन चार प्रश्न हैं हम भी डिस्कस कर लेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन शायद वही होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स ये कुछ टाइम टेबल है, आप इस पर जरा ध्यान दीजिए कि जो क्लास आप देख रहे हैं रेलवे NTPC की, ये दोपहर बारह बजे आती है। ठीक है, शाम चार बजे हम कंप्यूटर क्लास लेके आते हैं। ठीक है, जिसमें UPPCL, SSC और NTPC के जितने कंप्यूटर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनके पॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं तो वो हम लेके आते हैं आपके लिए। शाम सात बजे ट्रिपल सी क्लास आती है और SSC CHSL की क्लास आप जरूर ज्वाइन किया करिए, जो कि रात आठ बजे आती है, क्योंकि इसमें हम टॉपिक वाइज क्लियर करते हैं। ठीक है, और इसी में SSC के पोर्शन में हमने प्रमुख नदियाँ, जलप्रपात, प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान, भारतीय अर्थव्यवस्था, ऐसे बहुत से इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस किए हैं जो कि आपके इस एग्जाम के लिए भी बहुत हेल्पफुल होंगे। तो आप लोग उन वीडियोस को भी देखा करिए। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अगला प्रश्न। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, या PDF में भी तो आपको मिल जाएगा, लेकिन इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपकी गैलरी में रहेगा तो आपको जो है याद आता रहेगा। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अगला प्रश्न। तो साथियों आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस कारण से लोहे में जंग लगता है? तो देखिए फ्रेंड्स, अभी हमने डिस्कस किया कि निम्नलिखित में से किसके कारण से लोहे में जंग लगता है। ऑक्सीकरण, अपचयन, ऑक्सीकरण के साथ रासायनिक अभिक्रिया या CO2 के साथ रासायनिक अभिक्रिया। तो इनमें से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो आपका सही होगा? पहले और दूसरे हैं, दूसरे और तीसरे हैं, तीसरे और चौथे हैं या पहले और तीसरे हैं? तो बताइए फ्रेंड्स कि अब आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। आपके सामने ऑप्शंस हैं और बताइए कि what will be the right answer of this question. तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर डी यानी कि यानी कि एक और तीन, देखिए ऑक्सीकरण, ठीक है, और ऑक्सीजन के साथ रासायनिक अभिक्रिया, यही मेन रीजन होता है कि लोहे में जंग लगता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, फर्स्ट एंड थर्ड। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि लोहे को जंग लगता है। तो हम लोगों ने इस क्वेश्चन को अभी डिस्कस कर लिया है कि लोहे में जंग लगता है ऑक्सी ऑक्सीकरण के कारण। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा, बिना टाइम वेस्ट किए ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, हम बहुत कम टाइम लेंगे आपका और जल्दी से सारे क्वेश्चंस कराएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपका अगला प्रश्न है कि लौह धातु में, ये क्वेश्चन मैंने इसलिए रखे हैं, ठीक है, कि ताकि आपको पता चले कि क्वेश्चन एक क्वेश्चन कितनी टाइप से घुमा के पूछ लेते हैं। ठीक है, तो आपका अगला क्वेश्चन है कि लौह धातु में जंग लगने के लिए वायु में इन दोनों की आवश्यकता होती है। देखिए ऐसे भी घुमाते हैं। तो फ्रेंड्स मतलब लोहे में, आयरन में जंग लगने के लिए वायु में किन दो की आवश्यकता होती है? आपके ऑप्शन हैं ऑक्सीजन और ग्रीज, ऑक्सीजन और नमी, कार्बन डाइऑक्साइड और नमी, या जल और पेंट। तो बताइए फ्रेंड्स कि आपके क्वेश्चन नंबर 43 का राइट आंसर क्या होगा। तो वेरी इजी क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप लोग तुरंत बता देंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी यानी कि ऑक्सीजन और नमी, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। लोहे में जंग लगने के लिए ऑक्सीजन और नमी की आवश्यकता होती है। ऑप्शन नंबर डी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही, माफ़ कीजिए, ऑप्शन नंबर बी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है फ्रेंड्स, कुछ लोग हैं जो हमारी वीडियोस को बहुत सपोर्ट करते हैं, तो प्लीज़ आप लोग भी उसमें शामिल होइए प्लीज़ फ्रेंड्स। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है। तो फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन देखिए ऐसे ही पूछा गया है कि लोहे में जंग लगने के लिए किसकी आवश्यकता होती है। तो हम लोगों ने अभी डिस्कस किया है कि जो है ऑक्सीजन और नमी, और इसमें दे रखा है ऑक्सीजन और जल। ठीक है, फिर है आपका ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, कार माफ़ कीजिए मात्र कार्बन डाइऑक्साइड या मात्र ऑक्सीजन। तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन 44 का राइट आंसर मैंने आपको पहले ही बताना चाहा था कि इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, ऑक्सीजन और जल। ठीक है, क्योंकि जल से ही नमी होती है। ठीक है, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ऑक्सीजन और जल। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों इनके PDF में ये देखिए क्वेश्चन मैंने बताया था ना कि उसके भार में परिवर्तन से संबंधित भी क्वेश्चन पूछते हैं, तो पूछा गया है कि जब लोहे में जंग लगती है तो उसका भार, तो उसके भार में क्या परिवर्तन होता है, बढ़ता है, घटता है, उतना ही रहता है या अनुमेय। फ्रेंड्स ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ईजी आपको लग रहा होगा। ये क्वेश्चन इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें लोग अपना आईक्यू लगाते हैं, ठीक है, समझ रहे हैं, तो इसीलिए उनका गलत हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप इन चीज़ सबका PDF चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या जॉब एक्सपी सर्च करके आप जोड़ सकते हैं हमारे टेलीग्राम ऐप से, ठीक है। उसमें अप्रॉक्स हंड्रेड प्लस ही मेंबर्स भी हुए हैं, तो आप लोग वही ज्वाइन कीजिएगा, ठीक है। और जो कॉर्नर में आपको लोगो दिख रहा है यही लोगो है, ठीक है। तो बताइए फ्रेंड्स कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि जब लोहे में जंग लगती है तो उसके भार में क्या परिवर्तन होता है। तो फ्रेंड देखिए वो भार उसका बढ़ जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा कि जब लोहे में जंग लगती है तो उसका भार बढ़ जाता है। आप ये सोचिए कि लोहे में जंग लगी है तो वो जर्जर हो जाएगा और उसका भार घट जाएगा, ठीक है। इसीलिए कुछ लोग हैं तो अपना आईक्यू लगाते हैं तो उनका गलत हो जाता है, ठीक है। तो आप लोग ये ध्यान रखिए कि ये बढ़ता है। Option number A is the right answer. Clear friends, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ये देखिए अच्छा क्वेश्चन है कि लोहे में जंग लगना क्या है। तो लोहे में जंग लगना है क्या? भौतिक परिवर्तन, विद्युत रसायन परिवर्तन, वैद्युत परिवर्तन या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड देखिए लोहे में जंग लगना एक रासायनिक परिवर्तन होता है, ठीक है। कौन सा परिवर्तन होता है? रासायनिक परिवर्तन, जो कि ऑप्शंस में ऐसा कुछ भी नहीं दिया गया हुआ है, ठीक है, ठीक है। तो ये जो है रासायनिक परिवर्तन होता है लोहे में जंग लगना, ठीक है। तो इसमें आपका कोई भी ऑप्शन सही नहीं होगा, इसलिए हम डी डी पे टिक करते हैं, लेकिन ऑप्शंस के लिए ये आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा कि रसायन परिवर्तन। ये आपको हम PDF के लिए बता रहे हैं, ठीक है, आपको PDF में ऐसा ही मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए मैंने बताया कोई भी गलत जानकारी नहीं मिलेगी, और अगर कुछ ऑप्शंस में इश्यू रहता है तो हम आपको एक्सप्लेन कर देते हैं, आप लोग खुद देखते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो बस सपोर्ट कीजिए आप लोग। चलिए आपका अगला प्रश्न है कि तो फ्रेंड्स अभी तक हम लोगों ने इतने जो, जो चार पांच क्वेश्चन पढ़े उनमें डिस्कस किया लोहे पे जंग लगने के बारे में, क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो बताइए फ्रेंड्स कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि निम्नलिखित में से क्या रासायनिक अभिक्रिया नहीं है। तो फ्रेंड्स बताइए कि कौन सी जो है वो रासायनिक अभिक्रिया नहीं है। आपके ऑप्शंस हैं कागज़ का जलना, भोजन का पकना, पानी का भाप में बदलना या कोयले का जलना। तो फ्रेंड्स बताइए कि आपके क्वेश्चन नंबर 48 का राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि पानी का भाप में बदलना, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। पानी का भाप में बदलना ये जो है रासायनिक अभिक्रिया नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड्स देखिए एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि इसमें मैंने आपको ऑप्शन का मतलब इस क्वेश्चन का आंसर तो बता दिया, ठीक है। थोड़ा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आपको अगर इससे संबंधित क्वेश्चन मिलेंगे तो आप उनको आसानी से टिक कर देंगे। देखिए इसमें पूछा गया कि कौन सी रासायनिक अभिक्रिया नहीं है। देखिए रासायनिक अभिक्रिया वे होती हैं जिनके परिवर्तन में, ठीक है, जिनके परिवर्तन के बाद में एक नया पदार्थ बन जाता है, ठीक है। मतलब जिनके जैसे मान लो कागज़ का जलना है, ठीक है, ये जल गया, जब ये परिवर्तित होगा तो राख बन जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया कौन सा रासायनिक अभिक्रिया हो गई, ठीक है। भोजन का पचना, मैंने पकना बताया था, वो भोजन का पचना, ठीक है। जब हमारा भोजन, जो हमारा फूड है हमारे बॉडी के अंदर डाइजेस्ट हो जाएगा वो तो वेस्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, यानी कि वो नया पदार्थ बन जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर पानी का भाप में बदलना, ठीक है, तो ऐसा कोई भी नहीं ऐसा होता है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा कि जो है पानी का भाप में बदलना, ये जो है रासायनिक अभिक्रिया नहीं है, भौतिक अभिक्रिया है। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लग रही हो, आपको यूज़फुल लग रही हो, तब आप प्लीज़ ज़रूर जो है वीडियो को शेयर कीजिए। चलिए आपका अगला प्रश्न है कि आयरन को जंग लगने से रोकने के लिए कौन सा लाभकारी नहीं है। तो फ्रेंड्स अनिली, माफ़ कीजिए, अनिलन, ग्रीस लगाना, जस्ता चढ़ाना या पेंट करना, इनमें से कौन सा ऐसा प्रक्रिया है जो कि लोहे को जंग लगने से नहीं बचा सकता। तो फ्रेंड्स इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर होगा, अनिलन। अनिलन जो है ये लोहे को जंग से बचाने के लिए कोई भी लाभकारी प्रक्रिया नहीं है। ये जो है अनिलन जो होती है ये कांच में की जाती है, किसमें इसका यूज़ होता है, कांच में होता है, ठीक है, ना कि लोहे में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला प्रश्न देखिए। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन देखिए कितने पूछा गया है कि जंग से बचने के लिए लोहे से बने पाइप के पाइपों पर जस्ते की परत को चढ़ाने को क्या कहते हैं। अच्छा क्वेश्चन है। और मेरे प्यारे दोस्तों आपको बताना है कि जंग से बचाने के लिए लोहे के जो पाइप बने होते हैं ना, तो उन पे जस्ते की परत जब चढ़ाते हैं तो उसको क्या कहते हैं। तो आपके ऑप्शन हैं जस्ते की परत चढ़ाना, मिश्र धातु, वल्कनीकरण या यशदीकरण। तो अब आप फंसे हैं, अब बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। देखिए फ्रेंड्स आप इसको एलिमिनेट ऐसे कर सकते हैं कि ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल भी नहीं होगा कि जस्ते की परत चढ़ाना, ठीक है, ऐसा तो बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। मिश्र धातु बनाना कोई सवाल नहीं पैदा होता है, तो इन दो को आप एलिमिनेट कर दीजिए, आप एलिमिनेशन करना भी सीखिए, ठीक है। तो अब बचे आपके ये दो करण, दो, ठीक है। तो अब बताइए कि आपके इन दो में से क्या राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड देखिए जंग से बचाने के लिए जो जस्ते की पाइप चढ़ाते हैं उसको हम बोलते हैं यशदीकरण, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसमें राइट आंसर होगा। और ये वल्कनीकरण क्या होता है ये आप हमको कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है, बताना जरूर, और हम कमेंट में ही आपका रिप्लाई करेंगे, ठीक है। चलिए आपका इसमें ऑप्शन नंबर डी सही होगा। देखते हैं अगला प्रश्न।
तो साथियों आपका अगला प्रश्न है कि धातुओं का राजा क्या है? फ्रेंड्स चांदी, लोहा, एल्युमिनियम या सोना, तो इनमें से बताना है आपको कि धातुओं का राजा क्या है। अच्छा क्वेश्चन है, बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर डी यानी कि सोना, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। सोने को जो है धातुओं का राजा बोलते हैं, ठीक है। और सबसे शुद्ध सोना कौन सा होता है? तो 24 कैरेट का, ठीक है, 24 कैरेट का। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि बर्तन बनाने में प्रयुक्त जर्मन सिल्वर एक मिश्र धातु है। तो फ्रेंड्स जो बर्तन बनाने में जर्मन सिल्वर का यूज़ करते हैं तो ये किसकी मिश्र धातु है? तो ये आपके ऑप्शन हैं जैसे कि कॉपर सिल्वर निकेल का, कॉपर जिंक निकेल का, कॉपर जिंक एल्यूमिनियम का, या कॉपर निकेल और एल्यूमिनियम का। इसमें कॉपर तो होता ही है, ऐसे आप जैसे इसको याद कर लीजिए, कॉपर इसमें कॉमन है। और अब बताइए कि इसमें कॉपर के अलावा किसका यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी यानी कि कॉपर जिंक और निकेल, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। इसमें जो है कॉपर जिंक और निकेल का यूज़ होता है बर्तन बनाने में। जो जर्मन सिल्वर होती है यही इसकी मिश्र धातु है, किसकी? कॉपर जिंक और निकेल की। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, जो लोग अभी जुड़े हैं उनको बता दें कि ये जो है इसका पार्ट सेकंड है, ठीक है, ये इसका पार्ट सेकंड है, इसका पार्ट फर्स्ट भी आप देख सकते हैं। और ज़्यादा जो है टॉपिक वाइज पढ़ने के लिए आप हमारी SSC क्लासेस को देख सकते हैं जो पढ़ी हुई हैं और रोज़ाना शाम आठ बजे आती हैं, तो आप उनको भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए, ठीक है। इसकी टाइमिंग हम चेंज करने को सोच रहे हैं, तो ये हम इसको छः बजे भी करना चाहते हैं क्योंकि आठ बजे ट्रैफिक जो है बहुत कम मिलता है, तो आप लोग शायद बोर भी हो जाते हैं क्योंकि सात सात बजे आपकी ट्रिपल सी क्लास होती है जो कि फोर्टी फाइव अप्रॉक्सीमेट के आसपास चलती है, तो उसमें आप लोग जो है मुझे पता है कि आप लोगों को रेस्ट की भी ज़रूरत होगी, ठीक है, तो इसलिए हम इसको शाम छः बजे शिफ्ट करना चाहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आप भी चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो आपका अगला प्रश्न है कि जर्मन सिल्वर में निम्नलिखित में से कौन सा नहीं होता है? तो फ्रेंड जर्मन सिल्वर में क्या नहीं होता है? कॉपर, निकेल, सिल्वर या जिंक। तो फ्रेंड देखिए अभी हमने डिस्कस किया हुआ है कि जो जर्मन सिल्वर होती है, ठीक है, ये जो है कॉपर, जिंक और निकेल की होती है, ठीक है। तो इसमें जो है देखिए कॉपर, जिंक और निकेल ये तीनों तीनों मिल गए, अब ये सिल्वर बचा, तो यही हमारा राइट आंसर होगा। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं होता है। ये क्वेश्चन मैं कल की वीडियो में मुझे याद है मैंने ऐसे डिस्कस किया था कि कौन से सिल्वर में जो है सिल्वर नहीं होता है, ठीक है, तो ये जर्मन सिल्वर ही होती है, याद रखिएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें राइट आंसर होगा। क्लियर फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि कांच होता है। फ्रेंड जो कांच है ये क्या होता है? आपके ऑप्शंस हैं अतितप्त ठोस, अतिशीतित द्रव्य, अतिशीतित गैस या अतितप्त द्रव। तो फ्रेंड्स बताइए कि कांच क्या होता है। आपके क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का राइट आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी यानी कि अतिशीतित द्रव, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। फ्रेंड्स अतिशीतित द्रव यानी कि जो है अंडर कूल्ड, ठीक है, इसको अंडर कूल्ड भी बोलते हैं अतिशीतित द्रव को। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, ऑप्शन नंबर बी। तो साथियों आपका अगला प्रश्न है कि पायरेक्स कांच के अधिक सामर्थ्य के लिए निम्न में से निम्न में से क्या उत्तरदायी है? तो जो पायरेक्स कांच की होती है इसके अधिक सामर्थ्य के लिए क्या जिम्मेदार है, क्या उत्तरदायी है? आपके ऑप्शंस हैं potassium carbonate, lead oxide, borax या ferric oxide. Very important question पूछा गया है और बताइए। तो फ्रेंड्स इसमें जो है जो है मेनली होता है बोरेक्स, ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें राइट आंसर हो जाएगा बोरेक्स। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। साथियों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स, शेयर कीजिए प्लीज़, कि आपका इतना ही सपोर्ट हमको चाहिए। तो फ्रेंड्स मैं शिवम कुमार मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में शाम चार बजे कंप्यूटर क्लास में, जरूर ज्वाइन करिए, ठीक है। अगर आपके पास ट्रिपल सी के क्वेश्चंस हैं तो आप इस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर पे, ठीक है। ये हमारी आईडीज़ हैं, ये फेसबुक पेज और इंस्टा की, इन पे भी आपको फॉलो करके क्वेश्चंस अपने सेंड कर सकते हैं। अगर आपको किसी और टॉपिक में प्रॉब्लम है तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, टेक केयर फ्रेंड्स।